Hey guys, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप लोग?
तो कैसे हैं आप लोग?
सॉरी, मैं कैरी मिनाटी का वीडियो देखकर आ रही थी। गर्मी के सीजन में ना अगर हम लोग बीबी या सीसी क्रीम का एक भी लेयर लगाते हैं ना तो आप नोटिस करना कि नॉर्मल जितना हमको फेस पर पसीना आता है ना उससे दस गुना ज्यादा पसीना आने लगता है। Lockdown तो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। मेरे घर के ऑलमोस्ट सारे मेकअप प्रोडक्ट लगभग खत्म हो चुके हैं, चाहे वो फिर लाइनर हो, डिओड्रेंट हो, आई शेडोज, लिपस्टिक, फाउंडेशन, सब कुछ खत्म होने लग गया है। बट क्या है ना, अभी Lockdown है, घर में बैठ के कोई काम नहीं होता है, तो मैं सोचती हूँ कि फोटो शूट कर लूँ, थोड़ा सा वीडियोस बना लूँ, TikTok पे वीडियोस बना लूँ, और जिसके लिए हमें मेकअप लगाना पड़ता है। अब अगर मेकअप प्रोडक्ट्स ही नहीं होंगे तो हम मेकअप कैसे करेंगे भाई। तो मैं देख रही थी कुछ makeuphacks जो हम घर पर बना सकते हैं या फिर कोई ट्रिक जिसे आजमाकर हम अपना मेकअप थोड़ा वाटरप्रूफ बना सकते हैं। और ये सब करने के लिए ना मुझे सुबह से लेकर शाम हो गई, तो आप सोच सकते हैं कि मेरा पूरा एक दिन वेस्ट हो गया। बट नो वरीज, क्योंकि मुझे उनमें से कुछ बहुत ही बेहतरीन हैक्स मिले हैं जो सच में काम करते हैं। तो मैंने सोचा कि आपके साथ तो शेयर करना बनता ही है, क्योंकि ऑफ कोर्स आप भी तो मेरी फैमिली है। सो, चलिए फटाफट से इस टेक को यहीं पर खत्म करते हैं और देख लेते हैं कि हम घर में बैठे इस Lockdown में भी अपना मेकअप प्रोडक्ट कैसे बना सकते हैं। और साथ ही देखेंगे हम कुछ थोड़े से मेकअप टिप्स जिनको फॉलो करने से ना आपका मेकअप फ्लॉलेस हो जाएगा और इस गर्मी के सीजन में आपका मेकअप टस से मस नहीं होगा। बट आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो very welcome to you. Video अच्छा लग रहा होगा तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो कोई बात नहीं, आगे देखते रहो, और अगर वीडियो अच्छा लगेगा ना तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। So without any further ado, let's get start this video.
अब गर्मियों में अगर आप फाउंडेशन लगाकर बाहर जाते हैं ना तो आपका स्वेट और ज़्यादा सिक्रेशन होने लगता है। तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, हम अपना डेली फाउंडेशन लेंगे और उसके अंदर थोड़ा सा एलोवेरा जेल मिक्स कर देंगे और अच्छे से इसको मिक्स करके लगाएंगे। तो एलोवेरा आपके फेस में से eighty to ninety percent sweat को बाहर निकलने से कंट्रोल करके रखता है, आपके पोर्स को श्रिंक करता है और आपको प्राइमर लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो देखा, बन गया आपका D I Y sweat proof foundation. अब इस फाउंडेशन को लगाने के बाद थोड़ा सा पाउडर अगर आप फेस पर लगा लेते हैं, now you are good to go. अब बहुत सारे लोगों को अपना स्किन टोन ही पता नहीं होता कि वो वार्म है, कूल है, न्यूट्रल है, क्या है। तो इसके लिए ये सिंपल ट्रिक आप फॉलो कर सकते हैं। बट D I Y इसका नहीं है। अगर गलती से आपने वार्म टोन की जगह पर पिंक टोन का फाउंडेशन ले लिया है तो उसको आप वार्म टोन में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो सिंपली आपको आपका फाउंडेशन लेना है, उसमें थोड़ा थोड़ा करके हल्दी ऐड करना है। हल्दी एक तो एंटीबैक्टीरियल होता है, तो आपके स्किन को ग्लोइंग और डर्ट फ्री भी बनाएगा, पोल्यूशन फ्री भी बनाएगा और साथ ही में आपका पैसा भी बच जाएगा नया फाउंडेशन खरीदने से। तो देखिए कितने इजी में हमने बनाया। इसको आपको एक साथ बहुत सारा हल्दी नहीं लगाना है, धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा सा हल्दी ऐड करना है।
आप मानो या ना मानो, कॉन्टोरिंग अगर आप करते हो ना तो आपके फेस को बहुत ही ज़्यादा अलग बना देता है, एकदम नोकीला शार्प बना देता है, जिसको देखने में बहुत अच्छा लगता है। तो हम D I Y contour कैसे बना सकते हैं, हमको लेना थोड़ा सा फाउंडेशन और उसमें फिर से धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा सा कॉफ़ी पाउडर ऐड करना है जब तक वो इस तरीके का नहीं बन जाता। देखिए मेरा कितना सही वाला कलर बन के रेडी हो चुका है। अब इसको आपको आपके फेस पे लगाना है एज अ कॉन्टोर। इससे एक तो नेचुरल सा लुक आएगा और कॉन्टोरिंग करने से आपका फेस बहुत ही स्लिम सा लगता है। अगर आपका नोज़ अच्छा नहीं है तो आप कॉन्टोर करके उसको शार्प बना सकते हो, आपके पॉपीनेस को बढ़ा सकते हो फेस के और एजी बना सकते हो, बहुत ही सही लुक लगता है। बट इसके अलावा भी एक और डी I Y है जो आप सिंपली फेस कॉन्टोरिंग के लिए यूज़ कर सकते हो, जो है आपके पास आपके आई शेडो पैलेट में ऐसा डार्क सा ब्राउन कलर तो होगा ना, ऑफ कोर्स सभी आई शेडो पैलेट में होता है, तो बस उसका यूज़ करके आपको फेस कॉन्टोरिंग करना है और इतना अच्छा कॉन्टोरिंग बन के रेडी हो जाएगा ना कि आप बिलीव नहीं करोगे। आपको लाइव रिजल्ट मैं इसी वीडियो में दिखा रही हूँ, तो आप देख सकते हैं। आपको अलग से कॉन्टोर पैलेट खरीदने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब गर्मियों के सीज़न में आईलाइनर टपक टपक के गिरने लगता है क्योंकि स्वेट बहुत आता है ना आंखों के नीचे, आंखों पर। तो इसके लिए हम लोग घर में ही अपना नेचुरल आईलाइनर कैसे बना सकते हैं और इसका यूज़ आप करोगे ना तो आप देखोगे कि नॉर्मल आईलाइनर से भी अच्छा ये स्वेट प्रूफ कंट्रोल करता है। तो इसके लिए आपको आई शेडो पैलेट में से डार्क जो भी जिस भी कलर का आपको बनाना है, मैं यहाँ पर ब्लैक ले रही हूँ, ब्लैक आई शेडो में से थोड़ा सा आई शेडो ले रही हूँ। आप चाहे तो आप चारकोल चारकोल पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी एक जेट ब्लैक कलर आ जाएगा। मैंने यहाँ पर ब्लू कलर का भी बनाया, मुझे ब्लू कलर का आईलाइनर बहुत पसंद है, और साथ ही में मैंने ग्रीन कलर का भी बनाया, आप देख ही सकते हैं। ये दोनों कलर ना मिक्स करके अगर आप लगाते हो ना तो बहुत ही सही वाला I look create होता है। अब मैं आपको लगा कर बताती हूँ। एक तो ये नेचुरल है, आपके आंखों को जितना लाइनर से प्रॉब्लम होगा ना, इससे बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगा, और ये देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। और Lockdown चल रहा है, अगर आपका लाइनर ख़त्म हो चुका है तो आप कैसे बना सकते हैं घर में बैठे बैठे, तो इसको सिंपल, कितना सिंपल सा है, आप, आप इसको यूज़ कीजिए, आप इसके फ़ैन हो जाएंगे। बहुत ही सही ट्रिक है। अब किसी किसी पाउडर हाइलाइटर से ज़्यादा लिक्विड हाइलाइटर पसंद है, मुझे तो बहुत पसंद है क्योंकि स्किन को बहुत ही नेचुरल ग्लॉसी इफेक्ट देता है। तो अब हम घर में बैठे बैठे हमारा D I Y liquid highlighter कैसे बना सकते हैं, तो आपको थोड़ा सा फाउंडेशन लेना है, उसमें आपको आपका हाइलाइटर मिक्स कर देना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना ईजी सा ट्रिक है, बट ये आपके फेस को, फेस के अंदर एकदम जज्ब हो जाता है, एब्जॉर्ब हो जाता है और एक नेचुरल सा शाइनी ग्लॉसी इफेक्ट देता है।
अब गर्मियों के दिन में अगर आप काजल लगाकर बाहर जाएंगे ना तो बिल्कुल मेरी जैसी हालत हुई है ना, आपकी भी बिल्कुल सेम हालत होने वाली है। बट आप आपके काजल को फैलने से कैसे रोक सकते हैं, बहुत ही सिंपल सा ट्रिक है। आपको लगाना है पहले फेस पाउडर, जो भी पाउडर है आपके पास उसको आपको आपके आंखों के नीचे लगा लेना है। इसके बाद आपको लगाना है आपका कोई भी काजल, कोई भी ब्रांड का चलेगा। फिर से आपको काजल के ऊपर और काजल के थोड़े से नीचे नीचे के एरिया में पाउडर लगाना है और उसको थोड़ा सा पोंछ दीजिए। Don't worry, ये मर्ज नहीं होगा, बिल्कुल ऐसे ही रहेगा दिन भर। अब गर्मियों में लिक्विड लिपस्टिक लगाना आप में से कितनों को पसंद है कमेंट करके बताना। बट मुझे तो डार्क कलर का लिप लगाना बहुत पसंद है, खासकर गर्मियों में, क्योंकि हम ज़्यादा फेस पर मेकअप करते नहीं हैं, तो थोड़ा सा अगर हम डार्क कलर का लिपस्टिक लगाएं तो बहुत अच्छा लुक आ जाता है। बट ये वाला जो प्रॉब्लम है ना, हम में से हर कोई फेस करता होगा और वो दिखने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। तो आप क्या कर सकते हैं, जो भी लाइट कलर का लिपस्टिक होगा आपके पास उसको आपको अंदर के साइड में लगाना है और बाहर के साइड में आप डार्क कलर लगा सकते हैं और इन दोनों को आपको मिक्स कर देना है। बिलीव me, इतना सही वाला शेड बन के रेडी हो जाएगा ना, आप देख ही सकते हैं कितना प्रिटी लग रहा है यार, बहुत ही सही लगता है। आप कोई भी कलर का लिक्विड लिपस्टिक ले सकते हैं जो लाइट कलर का हो, या फिर आप जब लिपस्टिक बाय करते हैं ना तो देख कर लीजिएगा कि एक साइड में लिप क्रेयॉन और एक साइड में लिक्विड लिपस्टिक हो, और जब आप लगाएंगे लिक्विड वाले को बाहर में, क्रेयॉन वाले को अंदर में लगाना। अंदर में जो हम खा जाते हैं ना वो वाला लिपस्टिक, तो मैट के कंपैरिजन में ये क्रेयॉन वाला बहुत काफ़ी देर तक टिक जाता है।
तो देखा आपने कितने अच्छे अच्छे हैक्स थे ना। ऑफ कोर्स मैंने पूरा अपना फेस उसी मेकअप हैक से कवर किया है और कितना अच्छा कवरेज दिया है मुझे, बहुत ही अच्छा लग रहा है, you know बिल्कुल केकी नहीं लग रहा, चिपचिपा नहीं लग रहा, और सबसे ज्यादा अच्छा ना मुझे लिप्स वाला लगा था। वो कितना जो दो कलर्स का शेडिंग था वो कितना सही आ रहा था ना। सो, आप कमेंट करके जरूर बताना कि आपको इनमें से फेवरेट कौन सा लगा। And so that's all for today's video. अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो होप सो आपने अभी तक लाइक कर दिया होगा। And if you are new to my channel then please subscribe it, और साइड में जो नोटिफिकेशन बेल है ना उसको भी एक बार प्रेस कर देना। So stay home, stay safe and bye bye.